तो वैलकम बेक टू अनधर वीडियों, तो आज की वीडियों भाई हम ना इसको रिले को तोड़के देखेंगे क्योंकि मार्केट के अंदर काफी सारी रिले आती हैं और कई सारी सास्ती आती हैं, कई सारी महंगे भी आती हैं तो यह जो लियोन की यहां पर रिले है आप कसी दूसरी आती है वो आती है थोड़ा सा रफ टाइप का जो होता है न हमेट्रियल इसमें वो आती है तो इनका ये थोड़ा सा डाउट कलीयर करने के लिए कि नहीं है तो हम देखेंगे तोडके कि इसको अंदर जो फ् Pearl to होती है वो कोपर की है या नहीं है या फिर कितनी मोटी है 30 MPR ये प्रोपर ले पाएगी या नहीं ले पाएगी तो वो इसको तोड़के पता चलेगा कि क्या हिसाब किताब इसका बनता है तो चलिए इसको देखते हैं तोड़के कि इसके अंदर क्या मालमामना निकलता है तो कि पलास्टिक भी थोड़ा सा इसका बार्ड है और कि कि इसका तोट जागा बाई अब पलास्टिक ही देड़ कि अब कि कि तो यह जो रिले है काईज यह काफी कोस्टली आती है और यह थोड़ा सा डाउट हो रहा था हमको क्योंकि वह बंदा उसको औरिजनल बोल रहा था तो हमने देखा इसको देख लेंगे तोड़ा सा तोड़ तमरोड के क्या हिसाब किताब बंदा तो यह देख सकते हो इसके अंदर से प्योर कोपर चमकने लग गया बिल्कुल अच्छे तरीक के से लो भाई दूद का दूद पाणी का पाणी हो जाएगा अभी इसको देखेंगे प्रोपर निकाल के देखेंगे और यह भी बताएंगे यह किस तरीके से काम करता है तो वह थोड़ा सा पता चलना चाहिए ना ओडियंस को तो यह देख लो भाई यह होता है एक रिले के अंदर और यहां पे इसकी जो प्लेट है बाई साब इतनी मोटी प प्लेट है यहां पर देख सकते हो एह प्रोप कोयेल भी कितनी सांदार चमक रहे हैं इसके अंदर तो यह कोयेल जो होटी है इसलिए यहाँ पे लगी होती है क्योंकि इसके अंदर मैगनेट बनती है तो देख सकते हो क्योंकि हम जो चीज लगा रहे है उसकी quality का पता होना बहुत जूरूरी है कि भई वाकई में हम वो चीज लगा रहे हैं नि लगा रहे हैं जो हमें लगानी चाहिए जिस चीज के हम पैसे दे रहे हैं ठीक है तो यहाँ पे सारी चीजे कलियर हो चुकी है तो आपको वीडियो कैसी लगी है तो फटा-फट से कोमेंट करके बताओ और लाइक तो करी देन वीडियो को